ज्यान और अनुभव के आधार पर निर्णय में फर्क है. अनुभव ही सही निर्णय तक पहुचाता है. जो मनुष्य संसार में जितनी भलाई करेगा, उसको इश्वर की व्यवस्था में उतना ही सुख प्राप्थ होगा. जीवन उडान नहीं भर सकता, लेकिन बदल सकता है. उन्मीद कम हो सकती है, लेकिन मर नहीं सकती. कई बार यह सोच आदमी को सफलता से दूर रखती है कि जो लोग सफल हो रहे हैं वे हमसे अधिक होशियार हैं ऐसी बात नहीं है आपसे ज्यादा होशियार कोई नहीं है आपका विश्वास जितना मजबूत होता जाएगा जीवन से शंकाएं उतनी ही दूर होती जाएंगी खोने की पीड़ा भोलकर सदैव नया पाने की कोशिश में लगे रहना ही जीवन की सार्थकता है सफलता एक विज्ञान है यदी परिस्तितिया है तो परिणाम मिलेगा अपनी समस्याओं को पहचाने लेकिन अपनी शक्ती और उर्जा समाधान में लगाएं अच्छी पैंटिंग के लिए रंगों का सही संतुलन जरूरी है अच्छे जीवन के लिए संतुलित विचार सच बोलना और सच के रास्ते पर डटे रहना ही जीवन की सार्थकता की गारंटी है मन ऐसा रखो कि किसी को बुरा न लगे दिल ऐसा रखो कि किसी को दुखी न करें रिष्टा ऐसा रखो कि उसका अंत नहो, कोई भी व्यक्ति हमारा मित्र या शत्रू बनकर संसार में नहीं आता, हमारा व्यवहार और शब्ध ही लोगों को मित्र और शत्रू बनाते हैं। ज्यान सोचने से नहीं मिलता, इसका एक मात्र स्रोत विफलता, वह सफलता से मिला अनुभव है। सफलता सन्योग से प्राप्त होने वाली चीज नहीं है। जैसे लकडी में छिपी अगनी, अपने आप प्रकट नहीं होती, वैसे ही ज्ञानदीक भी स्वयं प्रकाश नहीं करते, दोनों के लिए परिश्रम आवश्चक है. संसार में पुस्तक पढ़ने से कुछ नहीं सीखा जा सकता, जब तक की ज्ञान को आचर्ण में न उतार लिया जाएं. लक्ष्य निश्चित करें, अपने लक्ष्य को मन में उकेर लें, अपने लक्ष्य से अपने मन को व्याप्त कर लें, सफलता आपकी ओर खिची चली आएगी. तन, धन और यववन नश्ट होंगे, इनका अभिमान न करो. कठिन परिस्थितियों में संधर्ष करने पर एक बहुमूल्य संपत्ती विक्सित होती है, जिसका नाम है आत्मबल. जो वस्तु आनंद नहीं प्रदान कर सकती, वह सुन्दर नहीं हो सकती, और जो सुन्दर नहीं हो सकती, वह सत्य भी नहीं हो सकती. जहां आनंद है वही सत्य है धन के मद में मतवाला मनुष्य गिरे बिना होश में नहीं आता जिस प्रकार केवल एक ही बीज पूरे जंगल को पुनरजीवित करने के लिए परियाप्थ है उसी प्रकार एक ही मनुष्य विश्व में क्रांतिकारी बदलाव लाने के लिए परियाप्त है ऐसे ही प्रेनादायक विचारों के लिए आपकी अपनी उत्तम विचार चैनल को लाइक, शेयर वस सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद